दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको जानवरों और इंसानों की दोस्ती के कुछ ऐसे किस्सों के बारे में बताऊंगा जिनके बारे में जानकर आप हैरान हो जाएंगे। वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसी स्टोरीज़ के बारे में भी बताऊंगा जिन्हें जानकर आपको रोना तक आ सकता है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। नंबर वन, टोक्यो यूनिवर्सिटी में पढ़ाने वाले एक प्रोफेसर जिनका नाम हिजाबुरो यूनो था, इनको कॉलेज जाने के लिए रोज़ ट्रेन से सफ़र करना पड़ता था। एक दिन स्टेशन पर प्रोफेसर को एक डॉग मिला। उन्हें वो डॉग इतना पसंद आया कि वो उसे अपने घर ले आए। प्रोफेसर इस डॉग का बहुत ख्याल रखते थे और उन्होंने इसका नाम हचीको रख दिया। धीरे धीरे ये दोनों एक दूसरे को बहुत ज़्यादा चाहने लगे। जब प्रोफेसर यूनो टोक्यो यूनिवर्सिटी जाने के लिए घर से निकलते तो हचीको भी घर से निकलकर स्टेशन तक छोड़ने जाता था और शाम को फिर उस ट्रेन के टाइम पर पहुंचकर उनके आने का वेट करता था। हचीको के डेली ऐसा करने की वजह से वहाँ के सभी लोग उसे पहचान गए थे। लेकिन 21 मई 1925 को रोज़ की तरह हचीको प्रोफेसर को छोड़ने गया और उन्हें स्टेशन पर छोड़कर घर लौट आया। लेकिन जब शाम को हचीको प्रोफेसर यूनो को लेने स्टेशन गया तो बहुत देर तक इंतज़ार करने के बाद भी प्रोफेसर यूनो नहीं लौटे। दरअसल प्रोफेसर यूनो एक बीमारी से गुजर रहे थे और उस दिन यूनिवर्सिटी में ही अचानक उनकी मौत हो गई थी। इनकी मौत से अनजान हचीको प्रोफेसर के आने का इंतज़ार करता रहा। हचीको को वहाँ इंतज़ार करते हुए रात हो गई और बाद में स्टेशन के किसी आदमी ने उसे घर छोड़ दिया। लेकिन इसके बाद भी हचीको का स्टेशन जाकर प्रोफेसर के इंतज़ार का सिलसिला जारी रहा। हचीको रोज़ सुबह ट्रेन के टाइम पर ट्रेन स्टेशन जाता था और शाम तक वहीं इंतज़ार करता रहता। प्रोफेसर के घर के लोगों ने इसे बहुत रोकने की कोशिश की, लेकिन हचीको की दोस्ती इतनी गहरी हो चुकी थी कि वो इसे रोक नहीं पाए। ऐसे ही हचीको अगले दस साल तक स्टेशन पर प्रोफेसर का इंतज़ार करता रहा और स्टेशन से आ रहे लोगों में प्रोफेसर को ढूंढता रहा। बाद में हचीको की तबीयत ख़राब होने लगी, लेकिन उसने प्रोफेसर का इंतज़ार करना नहीं छोड़ा और 8 मार्च 1935 को हचीको इसी स्टेशन पर प्रोफेसर का इंतज़ार करता हुआ इस दुनिया को छोड़कर चला गया। आज भी जापान में इन दोनों की दोस्ती को याद किया जाता है। नंबर टू, दोस्तों अब ज़रा इस हाथी को देखिए। इसके पैरों में परेशानी है और इसीलिए इसके आर्टिफिशियल लेग लगाए गए हैं, लेकिन इसके सही से ना चल पाने की वजह से बाकी हाथी इसको अपने ग्रुप में नहीं आने देते और इसी वजह से इसे अकेला ही रहना पड़ता है। लेकिन मिलिए इंडिया के रहने वाले शैलेंद्र नाम के इस आदमी से। ये ज़ू में काम करते हैं। जब इन्होंने इस हाथी को अकेला देखा था तो इसके बारे में पता किया, जिसके बाद से शैलेंद्र ने इसको अपना दोस्त बना लिया। अब ये दोनों बहुत अच्छे दोस्त बन चुके हैं। दोनों साथ में खेलते कूदते हैं और साथ में ही नहाते हैं। शैलेंद्र जहाँ भी जाते हैं ये हाथी पूरे दिन इनके साथ लगा रहता है। और अब तो इनकी दोस्ती इतनी गहरी हो चुकी है कि शैलेंद्र ने ज़ू में काम करते हुए अपना प्रमोशन भी नहीं कराया, क्योंकि अगर ये प्रमोशन ले लेते तो इन्हें कहीं और शिफ्ट कर दिया जाता। नंबर थ्री, दोस्तों मिलिए साउथ अफ्रीका के रहने वाले केविन से। इन्हें लायन विस्परर के नाम से भी जाना जाता है। इनकी दोस्ती जंगली शेर, लकड़बग्घे और तेंदुए जैसे खतरनाक जानवरों से है। इनकी उम्र 36 साल है और ये वाइल्ड लाइफ साइंटिस्ट हैं। केविन इन जानवरों को इनके बचपन से पाल रहे हैं और ये जानवरों के बिहेवियर पर रिसर्च करते हैं। जब ये जानवर बड़े हुए तो इन्होंने इन्हें अपना नेचुरल जीवन जीने के लिए जंगल में छोड़ दिया। लेकिन जब केविन इनसे मिलने जाते हैं तो ये जानवर इन्हें देखते ही दौड़े चले आते हैं और केविन के गले लगकर उनके लिए अपने प्यार को जताते हैं। केविन इनके साथ खेलते हैं और इन्हीं के साथ सो भी जाते हैं। नंबर फोर, कॉस्टेरिया के गिलबर्टो शेडन और एक मगरमच्छ की अनोखी दोस्ती ने सभी को हैरान कर दिया। 1991 में गिलबर्टो को एक मगरमच्छ दिखा जो कि बहुत बुरी तरह से घायल था। दरअसल शिकारियों ने इसकी आंख पर गोली मार दी थी और उसकी आंख से खून निकल रहा था। इसकी इस हालत को देखकर गिलबर्टो इसे अपने घर ले आया और इसका बहुत ख्याल रखा और इस मगरमच्छ का नाम पोचो रख दिया। जब पोचो ठीक हो गया तो गिलबर्टो ने इसे पास की झील में छुड़वा दिया। लेकिन इनकी दोस्ती इतनी गहरी हो चुकी थी कि यह मगरमच्छ गिलबर्टो से मिलने उसके घर आ जाता था। गिलबर्टो इस मगरमच्छ के साथ झील में स्विमिंग करता था। ये इसके ऊपर बैठ जाता था और ये मगरमच्छ गिलबर्टो को झील की सैर कराता था। ये मगरमच्छ सत्रह फीट तक बड़ा हो गया था, लेकिन इसने कभी गिलबर्टो को कोई नुकसान नहीं पहुंचाया। कई सालों की गहरी दोस्ती के बाद पचास साल की उम्र में इस मगरमच्छ की मौत हो गई, लेकिन आज भी इन दोनों की दोस्ती की कहानी याद की जाती है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। Thanks.